इससे पहले की परिस्थितियां आपकी ज़िंदगी की दिशा बदल दे, इससे पहले की परिस्थितियां आपकी ज़िंदगी की दिशा बदल दे, उठो, साहस दिखाओ और अपनी परिस्थितियों को खुद ही बदल डालो, अपनी परिस्थितियों को खुद ही बदल डालो। नमस्कार साथियों, मैं अजीत कुमार आपके YouTube channel competition community पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी लोग काफ़ी अच्छे होंगे और इसके पहले के हमारे सारे वीडियोज़ को सीक्वेंस में देखते हुए आ रहे होंगे। विशेष रूप से हम यहाँ पे चर्चा कर रहे हैं टेंस के सभी वीडियोज़ की जो हमने आप सभी को प्रोवाइड कराए हैं, ठीक है। तो टेंस को आप सीक्वेंस में देखते हुए जरूर से आइएगा, क्योंकि टेंस को यदि आप नहीं देखेंगे तो आज हम लोग जो यहाँ पढ़ने वाले हैं कंडीशनल सेंटेंस, तो कंडीशनल सेंटेंस में विशेष रूप से पास्ट इंडेफिनिट और पास्ट परफेक्ट की आपको विशेष रूप से ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। चलिए तो आज के इस वीडियो सेशन को हम लोग फटाफट शुरू करते हैं और आज के इस वीडियो सेशन में भी हम उन्हीं चीज़ों को समझाने का, बताने का प्रयास करेंगे जिससे आपके CGSI mains में क्वेश्चन रहेंगे ही रहेंगे, ठीक है। चलिए तो आज के इस वीडियो सेशन को हम लोग फटाफट शुरू करते हैं। शुरू करने के पहले एक छोटा सा मैसेज आप सभी को देते चलें। आपके CGSI mains और ADEO का जो बैच है वो Competition Community के चारों सेंटर्स रायपुर, बिलासपुर, दुर्ग और राजनांदगांव, इन चारों सेंटर्स पे शुरू हो रहा है। कब से शुरू हो रहा है भाई? तो ये शुरू हो रहा है थर्टीन्थ ऑफ मार्च से, जिसमें सुबह की जो बैच की टाइमिंग होगी वो होगा सात से साढ़े नौ और शाम के बैच की जो टाइमिंग होगी वो होगी छः से साढ़े आठ, ठीक है। चलिए मैसेज हम लोगों का यहाँ पे ओवर होता है। अब हम लोग बात करते हैं कंडीशनल सेंटेंस की, जैसा कि आप सामने यहाँ पे हेडिंग में देख पा रहे हैं, ठीक है। अब कंडीशनल सेंटेंस के हेडिंग के नीचे चलते हैं, यहाँ से कुछ हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं और यहीं से आपका कंफ्यूजन शुरू होगा। इसके बाद हम आपको यहीं से बताना शुरू करेंगे, ठीक है। चलिए सबसे पहले पढ़ते हैं इफ आई वर यू, यदि मैं तुम्हारे स्थान पर होता, ठीक है। I would not join the party, यदि मैं तुम्हारी जगह होता, तुम्हारे स्थान पर होता तो मैं पार्टी को ज्वाइन नहीं करता, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आपको कुछ गलतियाँ फील हो रही होगी, महसूस हो रहा होगा, ठीक है। क्या महसूस हो रहा होगा? तो सर आप यहाँ पे आई लिखे हुए हैं और सामान्य तौर पे पास्ट में हम लोग आई के साथ क्या यूज़ करते हैं, तो हम लोग आई के साथ यूज़ करते हैं वॉज का, ठीक है। जरा ध्यान दीजिएगा, प्रोनाउन का जो टेबल हमने आपको बताया था इन अ ब्रीफ, उसमें हमने आपको बताया था कि ये पर्सनल प्रोनाउन है, ये पर्सनल प्रोनाउन है, ये भी पर्सनल प्रोनाउन है और इसके बाद यहाँ था ही, ये था आपका सी, ये इट, ये दे, ठीक है। ये सारे पर्सनल प्रोनाउन है, ये सारे के सारे क्या थे आपके पर्सनल प्रोनाउन थे, ठीक है। तो आई के साथ हम लोग क्या लगाते हैं, पास्ट में लगाते हैं वॉज को, ठीक है। वी और यू इन दोनों के साथ आता है वर, ठीक है। ही और सी इन दोनों के साथ आता है वॉज, ठीक है। इट के साथ भी आता है वॉज, ठीक है। दे के साथ आता है वर, क्या आता है वर आता है, ठीक है। और वन के साथ क्या आता है, तो वन के साथ वॉज आता है, ठीक है। और दूसरा इनको छोड़ के और कोई भी सिंगुलर सब्जेक्ट हो तो सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ हम लोग सामान्य तौर पे वॉज का प्रयोग करते हैं और प्लूरल सब्जेक्ट के साथ हम लोग क्या यूज करते हैं, वर का प्रयोग करते हैं, ठीक है।
अब जरा यहाँ ध्यान दीजिए, सामान्य तौर पे आई के साथ हम लोगों ने बचपन से यूज़ किए हैं वॉज का। किसका यूज़ किए हैं? तो हम लोग सामान्य तौर पे वॉज का यूज़ किए हैं, लेकिन यहाँ पे आपको वर का यूज़ दिखाई दे रहा है। अब आप में से कुछ बच्चों को लगेगा सर प्रेजेंट में हम लोग आई के साथ जैसे हैव का यूज़ करते थे तो आई को वहाँ पे हम लोग प्लूरल मान लीजिए, डू का यूज़ करते थे तो वहाँ पे हम लोग इसको प्लूरल मानते थे, तो यहाँ पे भी हम लोग इसको प्लूरल मान लेंगे और इसलिए यहाँ पे वर का प्रयोग करेंगे। तो दोस्तों आप थोड़ा सा अवेयर हो जाइए। यहाँ पे इफ़ के बाद यदि यहाँ पे ही का प्रयोग किया जाए तो ही के साथ भी हम लोग क्या यूज़ करेंगे, ही के साथ भी हम लोगों को यहाँ यूज़ करना होगा वर। अब यहाँ से आपका कन्फ्यूजन शुरू होता है, ठीक है, ध्यान से सीखिएगा बच्चों, यहाँ से आपका पहला कन्फ्यूजन शुरू हो जाता है। फिर से एक बार इसका हिंदी मीनिंग हम आपको समझाते चले। यदि मैं तुम्हारे स्थान पर होता, यदि मैं तुम्हारी जगह होता तो मैं पार्टी को ज्वाइन नहीं करता, ठीक है। चलिए अच्छी बात है। ये सब देखिए क्या दिखा रहा है, आपकी कल्पना को दिखा रहा है। किसको दिखा रहा है? कल्पना। यदि मैं तुम्हारी जगह होता तो मैं कभी तुमको रिप्लेस कर नहीं सकता, हम कभी आपकी जगह हो नहीं सकते, ठीक है, ऐसा नहीं होता। फिर नेक्स्ट सेंटेंस पढ़ते, if you had asked me, यदि तुम मुझसे पूछे होते, यदि तुम मुझसे पूछे होते, I would have accompanied your sister, तो मैं तुम्हारी बहन का साथ दिया होता, ठीक है। यदि कहे होते, हमसे पूछे होते, रिक्वेस्ट किए होते तो मैं तुम्हारी बहन का साथ देता। नेक्स्ट, आई विश, मेरी इच्छा है, यू वुड गो अवे और स्टॉप डिस्टर्बिंग मी, मेरी इच्छा है कि आप यहाँ से दूर चले जाएं, या नहीं तो फिर क्या करें भाई, आप मुझे डिस्टर्ब करना बंद कर दें, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या क्या हो रहा है। अगला देखिए, he looked as if he had seen a ghost, वो ऐसे ही लुक्ड, वो ऐसे दिखता है जैसे उसने भूत को देखा हो, ठीक है। तो ये जो एज इफ वाला है ये आपके CGSI mains में तो रहना नहीं है, ये आपके CGSI mains में नहीं रहेगा। आपके CGSI mains में मोस्ट प्रोबेबल है ये पहला टाइप हो, दूसरा टाइप हो, या ज़्यादा से ज़्यादा ये तीसरा टाइप आ सकता है, चौथा कोई टाइप आपके एसआई मेंस के पेपर में रहने वाला नहीं है, ठीक है। मोस्ट प्रोबेबल है टाइप वन, ये सब अलग अलग टाइप हैं, ठीक है। Conditional sentence type one, conditional sentence type two, conditional sentence type three. तो मोस्ट प्रोबेबल है, प्रबल संभावना है कि कंडीशनल सेंटेंस टाइप वन या टाइप टू से ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में रहेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इसके आगे हम लोग इनको समझना शुरू करते हैं, देखते हैं सबसे पहले ये कंडीशनल सेंटेंस होता क्या है। देखिए कंडीशन आप याद कीजिए, हम जब आपको फ्यूचर एंड डिफरेंट पढ़ा रहे थे तो फ्यूचर एंड डिफरेंट में हमने आपको बताया था कि यदि दो फ्यूचर वाले सेंटेंस एक साथ आए, कितने, यदि दो फ्यूचर वाले सेंटेंस एक साथ आए और इनमें से कोई भी सेंटेंस फ्यूचर वाला है तो दोनों में शैल विल का यूज होना चाहिए था। ये बात हमने आपको फ्यूचर एंड डिफरेंट पढ़ाते समय बताई थी, ठीक है। जरा ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा, अदरवाइज इसमें कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन है, आपसे गलतियां होंगी ही होंगी, लेकिन यदि आप इसको ठीक से समझ लेंगे।
एक बार में यदि आपको समझ में नहीं आए तो वीडियो को दोबारा प्ले करके देखिएगा, दो बार देखिएगा, तीन बार देखिएगा, दो से तीन बार देखेंगे, आपका एक परसेंट भी डाउट बचने वाला नहीं होगा, ठीक है। सारे के सारे डाउट आपके क्लियर हो चुके रहेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और सीखते हैं इसको हम लोग। जरा ध्यान से देखिएगा। तो हमने आपको बताया था कि यदि दो फ्यूचर वाले सेंटेंस हो तो दोनों में शैल विल का यूज होना चाहिए, बट वो सेंटेंस जो किसी भी टाइम और कंडीशन इंडिकेटिंग वर्ड के तुरंत बाद शुरू होता है उसमें शैल विल का प्रयोग हम लोग नहीं करते हैं। वहाँ पे हम लोग वर्ब के फर्स्ट फॉर्म या वर्ब के फिफ्थ फॉर्म का प्रयोग करते हैं। यही बात हमने दोस्तों आप सबों को बताया था, ठीक है। अब यही कुछ ऐसा ही यहाँ भी होने वाला है। तो ये जो फ्यूचर एंड डिफरेंट हमने आपको पढ़ाया था उसमें जो कंडीशनल वर्ड थे, जैसे हमने आपको बताया था इफ़ क्या है, कंडीशन बताता है, ठीक है। लेकिन अनटिल क्या करता है, अनटिल आपका टाइम इंडिकेटिंग वर्ड है, ठीक है। अनलेस क्या करता है, ये आपका कंडीशन बताता है, ठीक है। बात समझ में आ रही है। इन द सेम वे ये जो सेंटेंसेस हैं जो आपके किसी के कंडीशन को बताते हैं, ठीक है, किसी भी प्रकार के कंडीशन को बताते हैं। जैसे हमने आपको गाना भी सुनाया था, अगर तुम मिल जाओ जमाना छोड़ देंगे हम, ठीक है। तो इस तरीके का कोई भी कंडीशन हो, यदि तुम मुझे कहोगे तो मैं छत से कूद जाऊंगा, ठीक है। यदि तुम कहोगी तो मैं तुम्हारे लिए चांद तोड़ कर ला दूंगा, ऐसा होता नहीं है, लेकिन फिर भी लोग यूज़ करते हैं, ठीक है। यदि मैं भारत का प्रधानमंत्री होता तो, तो क्या कर लेते भाई, तो आप कुछ नहीं कर पाते क्योंकि आपके पास कोई पॉलिटिकल अनुभव नहीं है, ठीक है। बात समझ में आई। हमें मान लो कि अजीत सर को आप भारत का प्रधानमंत्री बना दो, राष्ट्रपति बना दो, किसी राज्य का मुख्यमंत्री बना दो, तो अजीत सर को कोई पॉलिटिकल एक्सपीरियंस नहीं, ऐसे व्यक्ति पॉलिटिक्स में जाके कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। कलाम साहब की तरफ, कलाम साहब की तरह, ठीक है, बात को ठीक से समझिएगा। तो इसमें अब होता क्या है, अब पहले टाइप से पढ़ना शुरू करते हैं। पहला type conditional sentence type one, देखिएगा कंडीशनल सेंटेंस टाइप वन, टाइप टू, इनके चार चार फॉर्मेट होते हैं। दरअसल ये होता एक ही तरीके का होता है, लेकिन लिखने के तरीके इसके अलग अलग प्रकार के होते हैं, ठीक है। तो इसको कैसे कैसे एक्सप्रेस करते हैं, सारी बातें हम आपको one by one step wise step बताएंगे, ठीक है। जरा ध्यान से देखिएगा। पहले टाइप में हम लोग क्या करते हैं, तो पहले टाइप में हम लोग यहाँ पे लिखते हैं इफ़ को, किसको लिखते हैं, इफ़ को लिखते हैं। और इफ़ के बाद यहाँ पे कोई ना कोई सब्जेक्ट आता है। सब्जेक्ट के बाद हम लोग किसको यूज़ करते हैं, तो सब्जेक्ट के बाद हम लोग यूज़ करते हैं वर्ब का, ठीक है। हेल्पिंग वर्ब के रूप में यूज़ करते हैं वर्ब का, ठीक है। यदि कोई मेन वर्ब रहे तो वो रहेगा वर्ब के सेकेंड फॉर्म में। कहाँ रहेगा, वर्ब के सेकेंड फॉर्म में रहेगा। बात को ठीक से समझिएगा। या तो वर्ब का यूज़ करेंगे या तो वर्ब के सेकेंड फॉर्म का यूज़ करेंगे। अब आप में से कुछ बच्चों के मन में डाउट आएगा, सर ये जो सब्जेक्ट है ये यदि सिंगुलर हो तो, सब्जेक्ट सिंगुलर हो या प्लूरल हो, इससे कहीं कोई फर्क नहीं पड़ता। सभी सब्जेक्ट के साथ हम लोग यूज़ करेंगे सिर्फ और सिर्फ वर्ब का। किसका यूज़ करेंगे, केवल और केवल वर्ब का यूज़ करेंगे दोस्तों, ठीक से समझिएगा बात को, ठीक है।
ये पहले सेंटेंस का फॉर्मेट है। इसमें दो सेंटेंस एक साथ आता है। जो दूसरा सेंटेंस होगा इसमें हम लोग सामान्य तौर पे यूज करते हैं वुड के साथ वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का। किसका प्रयोग करते हैं? वुड के साथ हम लोग सामान्य तौर पे वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करते हैं। ठीक है, बात समझ में आ रही है। आगे बढ़ते हैं। अब इस सेंटेंस में भी आप देखेंगे कभी-कभी ये जो वुड है, वुड के स्थान पे आपको कभी-कभी कुड दिखाई देगा, कभी-कभी आपको यहाँ पे माइट का प्रयोग दिखाई दे सकता है। अब जरा ध्यान दीजिएगा, जैसे विल का पास्ट क्या होता है, वुड होता है, शैल का पास्ट क्या होता है, शुड होता है। तो यहाँ पे कभी-कभी आपको शुड भी दिखाई पड़ सकता है, कभी-कभी आपको यहाँ पे शुड भी दिखाई पड़ सकता है। तो हम आपको ये बता रहे थे कि जैसे विल का पास्ट हम लोग यूज़ करते हैं वुड होता है, शैल का पास्ट शुड होता है, कैन का पास्ट कुड होता है, मे का पास्ट माइट होता है। तो ये जो पास्ट वाले फॉर्मेट हैं सिर्फ वही आपको दिखाई पड़ेंगे, सबसे ज़्यादा आपको यूज होता हुआ दिखाई पड़ता है वुड। वुड के जगह कभी-कभी कुड, माइट या शुड, इन तीनों में से किसी का प्रयोग प्रॉपर कंडीशन के अकॉर्डिंग, प्रॉपर कंडीशन के अकॉर्डिंग हम लोग कर सकते हैं। जैसे क्षमता बतानी हो, हम लोग जानते हैं कि किसी भी व्यक्ति या वस्तु के योग्यता या क्षमता को बताने के लिए कैन का प्रयोग करते हैं। तो यदि कहीं क्षमता वाला सेंस होगा तो हम वहाँ पे कुड का प्रयोग कर लेंगे। ठीक है, कहीं सजेशन टाइप का प्रयोग करना होगा तो हम शुड का प्रयोग कर लेंगे। संभावना दिखानी होगी तो हम माइट का प्रयोग कर लेंगे। बात समझ में आ गई? तो यहाँ पे ऐसा होता है। अब दूसरा आपके मन में एक ख्याल आएगा, ठीक है सर यहाँ तक की बातें तो हम समझ गए, लेकिन इस स्ट्रक्चर का प्रयोग हम लोग कैसी बात को बताने के लिए करते हैं? इस स्ट्रक्चर का प्रयोग हम लोग ऐसी कल्पना को एक्सप्रेस करने के लिए, ऐसी कल्पना को जाहिर करने के लिए, बताने के लिए, एक्सप्रेस करने के लिए करते हैं जिसकी पूर्ति लगभग असंभव है। जैसे हम कहें यदि मैं भारत का प्रधानमंत्री हो जाऊं, यदि मैं भारत का प्रधानमंत्री होता, भाई एक तो पहली बात कि हम हैं एक टीचर, और टीचर कभी पॉलिटिक्स में नहीं जाते। सामान्य तौर पे टीचर को पॉलिटिक्स से कोई वास्ता नहीं होना चाहिए, ठीक है। और विशेष रूप से उसमें भी हम लोग गवर्नमेंट सेक्टर के तो टीचर हैं नहीं, न किसी स्कूल के टीचर हैं, न किसी कॉलेज के प्रोफेसर हैं, ठीक है। स्कूल कॉलेज वाले लोग पॉलिटिक्स में कभी-कभी जाते रहते हैं, कुछ एक लोग, लेकिन बहुत अच्छा कुछ जाके नहीं कर पाते। बस पता नहीं किस इरादे से ये लोग चले जाते हैं, वहाँ जाके समाज में कम से कम शिक्षा के क्षेत्र में भी कुछ बेहतर ये लोग नहीं कर सके, ठीक है। तो हम इसके धुर विरोधी आदमी हैं। शिक्षक को पॉलिटिक्स में नहीं जाना चाहिए, और शिक्षक यदि पॉलिटिक्स में जाए तो कम से कम जहाँ कहीं से भी आप चुनाव जीतते हैं, जिस किसी भी संसदीय संसदीय क्षेत्र से या विधानसभा क्षेत्र से, उस क्षेत्र में कम से कम आपको शिक्षा के क्षेत्र में व्यवस्था बहुत अच्छी कर देनी चाहिए, इस तरीके की कर देनी चाहिए ताकि उस क्षेत्र के बच्चों को फ्यूचर में इंग्लिश हो, मैथ हो, रीजनिंग हो, कम से कम बेरोजगारी उसको पढ़ लिख के न झेलना पड़े, ऐसा कम से कम अच्छा व्यवस्था करना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग पॉलिटिक्स से बाहर निकलते हैं।
यहाँ देखिए हम आपको ये समझा रहे थे कि इसमें हम लोगों को करना क्या होता है, कैसी बात को बताते हैं। तो ऐसी कोई भी कल्पना जिसकी पूर्ति लगभग असंभव हो, जिस काम का हो पाना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल हो, लगभग असंभव हो, ऐसी सभी बातों को बताने के लिए हम लोग इस कंडीशनल सेंटेंस टाइप वन के इस फॉर्मेट का यूज़ करते हैं। इसके भी चार फॉर्मेट होते हैं, चारों में से किसी का प्रयोग आप कर सकते हैं, ठीक है। ध्यान से समझिएगा कैसे। जैसे एक और एग्जाम्पल हम ले, यदि मैं एक चिड़िया होता, भाई सबसे पहले बात कि मैं हूँ इंसान और चिड़िया इंसान कभी बन नहीं सकता, यानी कि इंसान कभी चिड़िया नहीं बन सकता, ठीक है, और ना ही चिड़िया इंसान बन सकता है। तो फिर भी हम लोग ऐसी बातों को यूज़ करते हैं, यदि मैं एक चिड़िया होता उड़कर तुम्हारे पास चला गया होता, ठीक है, बोल तो दिए, लेकिन क्या बताइए इंसान कभी चिड़िया बन सकता है? नहीं बन सकता। यदि मैं प्रधानमंत्री होता, भाई मुझे पॉलिटिक्स का अल्फ़ाबेट नहीं आता, ए बी सी डी नहीं आता, मैं प्रधानमंत्री कैसे बन जाऊंगा, ठीक है। तो ये सारी बातें कैसी है, ये लगभग असंभव बातें हैं। तो ऐसे ही बातों को बताने के लिए हम लोग इस कंडीशनल सेंटेंस टाइप वन का प्रयोग करते हैं। अब ये था इसका पहला format, conditional sentence type one format number A. अब इसके फॉर्मेट नंबर बी में क्या करते हैं, ये जो दोनों पार्ट है ना, दोनों को आपस में इंटरचेंज कर देते हैं, यानी कि ये वाला पार्ट पहले चला जाएगा, ये वाला पार्ट यहाँ चला जाएगा। इसमें भी देखिएगा यहाँ पे सब्जेक्ट होता है और सामान्य तौर पे ये दोनों सब्जेक्ट सेम ही होते हैं, ठीक है। अब देखिए इसी को हम लिख रहे हैं कैसे, तो कंडीशनल सेंटेंस टाइप वन के फॉर्मेट नंबर बी का यूज़ करके लिखेंगे तो हमें लिखना होगा वुड प्लस वी वन और फिर इसका सेकंड पार्ट क्या बन जाएगा, तो if plus subject plus verb बन जाएगा, ठीक है, if plus subject plus verb, यहाँ भी सब्जेक्ट आपका रहेगा, ठीक है, subject plus would plus V one. इसी को फॉर्मेट नंबर सी में लिखना हो, तीसरे टाइप से लिखना हो तो कैसे लिखेंगे, कभी कभी आप देखिएगा कि यहाँ पे इफ़ का प्रयोग किया हुआ आपको दिखाई नहीं पड़ेगा। तो यदि इफ़ का प्रयोग नहीं करना हो तो ये जो सब्जेक्ट के बाद वर्ब का यूज़ किया गया है, इस हेल्पिंग वर्ब को हम लोग लिखेंगे सब्जेक्ट के पहले। अब जरा ध्यान दीजिएगा, बचपन से हम सबों का एक हैबिट बना हुआ है, एक आदत बना हुआ है। क्या आदत बना हुआ है? हेल्पिंग वर्ब यदि सब्जेक्ट के पहले लिख दिया जाए तो वो सेंटेंस हो जाता था इंटेरोगेटिव। कैसा होता था? वो सेंटेंस होता था आपका इंटेरोगेटिव, बट यहाँ पे ऐसा नहीं है। ये कंडीशनल सेंटेंस है और कंडीशनल सेंटेंस में हेल्पिंग वर्ब को आप सब्जेक्ट के पहले लिख सकते हैं। कब? जब आपको इफ़ का प्रयोग नहीं करना हो तब। तो आ जाइए इसको भी हम लोग पहचानना सीखे। थर्ड फॉर्मेट में हम लोग कैसे लिखेंगे, तो थर्ड फॉर्मेट में हम लोग इस तरीके से लिखेंगे वर्ब प्लस सब्जेक्ट। अब देखिए इस थर्ड वाले में इफ़ का प्रयोग नहीं हो रहा है, तो यदि इफ़ का प्रयोग नहीं करना हो तो इस तरीके से लिखेंगे, तो ये हमारा फर्स्ट पार्ट हो जाएगा। अब सेकंड पार्ट क्या बन जाएगा, सेकंड पार्ट जैसे था वैसे ही रहेगा, subject plus would plus verb की फर्स्ट फॉर्म। और इसी को कंडीशनल सेंटेंस टाइप वन का चौथे टाइप फॉर्मेट नंबर डी में लिख रहे हैं। इसमें क्या करते हैं, फिर ये जो दोनों पार्ट हैं, जैसे हमने टाइप बी में लिखा था तो बी में क्या किया था हमने, ए के फॉर्मेट को आपस में इंटरचेंज कर दिया था, पार्ट वन पार्ट टू दोनों को आपस में इंटरचेंज कर दिया था। इन द सेम वे ये जो आपका तीसरा फॉर्मेट है, फॉर्मेट नंबर सी है, इसके दोनों ही सेंटेंसेस को क्या करते हैं, आपस में इंटरचेंज कर देते हैं और इससे मीनिंग पे कहीं कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। यहाँ भी फुल स्टॉप लगेगा, यहाँ भी फुल स्टॉप लगेगा, यहाँ भी फुल स्टॉप लगेगा। इन सभी फॉर्मेट में सेंटेंस के लास्ट में हम लोग क्या लगाएंगे, तो सेंटेंस के लास्ट में हम लोग लगाते हैं फुल स्टॉप। क्या लगाते हैं, सेंटेंस के लास्ट में हम लोग लगाते हैं फुल स्टॉप। ठीक है, बातों को ठीक से समझिएगा। यहाँ पे फिर से क्या लगेगा, यहाँ भी लगेगा फुल स्टॉप। बात समझ में आ गई। अब आप कहेंगे ठीक है सर, यहाँ तो आप समझा ले गए, लेकिन अब इसको लिखेंगे कैसे, इसका कुछ सेंटेंस में एग्जाम्पल होना चाहिए। आ जाइए, अब इसको हम क्लीन करते हैं और क्लीन करके इसके जगह पे एक एग्जाम्पल लेते हैं और एग्जाम्पल के माध्यम से हम लोग इसको समझने का प्रयास करते हैं। ठीक है, पहला फॉर्मेट देखिए, if if he were if he were a bird he would he would fly to you, fly to you. अब जरा ध्यान दीजिएगा, आप में से कुछ बच्चों को फिर कंफ्यूजन होगा, उन बच्चों को कंफ्यूजन होगा जो यहाँ पे पढ़ाते वक्त ध्यान नहीं दिए कि सभी नंबर और पर्सन के साथ, सभी सब्जेक्ट के साथ, चाहे सब्जेक्ट सिंगुलर हो अथवा प्लूरल हो, सब्जेक्ट आपका फर्स्ट पर्सन का हो, सेकंड पर्सन का हो, थर्ड पर्सन का हो, सारे के सारे सब्जेक्ट के साथ हम लोग यहाँ पे यूज़ करते हैं वर का। किसका यूज़ करते हैं, वर का यूज़ करते हैं। यदि किसी बच्चे ने यहाँ पे ध्यान नहीं दिया होगा तो उनको यहाँ पे दिक्कत जाएगी। ठीक है, तो प्लीज़ आप यहाँ पे कंसंट्रेट करें। ठीक है, देखिए हम क्या लिख रहे हैं, if he were a bird, यदि वो एक चिड़िया होता तो क्या करता भाई, he would fly to you, तो वो उड़कर तुम्हारे पास चला गया होता। अब जरा देख लीजिए, ये ही जो है, ही क्या है यहाँ पे, सब्जेक्ट है। ठीक है, इफ के साथ किसका यूज़ कर रहे हैं, वर का यूज़ कर रहे हैं। बात समझ में आ रही है, हेल्पिंग वर्ब के रूप में था ये। ठीक है, लेकिन यदि यहाँ पे किसी मेन वर्ब का यूज़ करना हो जिसके V one, V two, V three होते हैं, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे वर्ब के सेकंड फॉर्म का यूज़ करेंगे। ऐसे वर्ब भी क्या है, वर्ब भी होता है आपका वर्ब का सेकंड फॉर्म। ठीक है, तो सेकंड फॉर्म में किसी का आप यूज़ कर सकते हैं। ठीक, चलिए इसी को फॉर्मेट नंबर बी में लिखते हैं। फॉर्मेट नंबर बी में लिखेंगे तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, he would fly to you, he would fly to fly to you if he were if he were a bird, if he were a bird. ये हो गया आपका करेक्ट आंसर। अब देखिए इन दोनों सेंटेंस के मीनिंग में कहीं कोई चेंज नहीं है और दोनों तरीकों में कहीं ग्रामर की कोई गलती नहीं है। ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब थर्ड फॉर्मेट का यूज़ करें। थर्ड फॉर्मेट में क्या करेंगे, अब हमें इस इफ़ का यूज़ नहीं करना है, तो हम किसका यूज़ करेंगे, वर का यूज़ कर लेंगे सब्जेक्ट के पहले। तो अब हमारा आंसर बनेगा यह जो एग्जाम्पल है वो इस तरीके से दिखेगा, वर ही अ बर्ड। क्या दिखेगा? Were he a bird he would fly to you, he would fly, he would fly to you. ये हो जाएगा हमारा करेक्ट सेंटेंस। अब जरा ध्यान दीजिए, इन तीनों ही टाइप में ग्रामर में कहीं कोई गलती नहीं है। और तो और इस सेंटेंस के इस थर्ड वाले के लास्ट में आप में से कुछ बच्चों को लगेगा सर यहाँ पे आपने क्या किया है, तो यहाँ पे आपने वर का यूज़ कर लिया है सेंटे-, इस सेंटेंस में वर का यूज़ आपने कर लिया सब्जेक्ट के पहले, तो यहाँ पे लगना चाहिए था क्वेश्चन मार्क। लेकिन बच्चों याद कीजिए, अभी थोड़ी देर पहले पढ़ाते हुए मैंने आपको समझाया कि यहाँ पे वर का यूज़ हम लोग करते हैं सब्जेक्ट के पहले कंडीशनल सेंटेंस टाइप वन के फॉर्मेट नंबर सी में, और ऐसे ही कंडीशनल सेंटेंस टाइप टू जो पढ़ेंगे उसके भी फॉर्मेट नंबर सी में यहाँ पे हैड का यूज़ करेंगे, अर्थात हेल्पिंग वर्ब का यूज़ करेंगे सब्जेक्ट के पहले। लेकिन सेंटेंस के लास्ट में क्या लगाते हैं? सेंटेंस के लास्ट में हम लोग लगाते हैं फुल स्टॉप। क्या लगाते हैं? सेंटेंस के लास्ट में हम लोग लगाते हैं फुल स्टॉप। ठीक है, तीनों का मीनिंग बिल्कुल सेम है। आइए इसके चौथे फॉर्मेट की बात करते हैं। इसका चौथा फॉर्मेट क्या है भाई? तो चौथे फॉर्मेट में हम लोग क्या लिखेंगे? उधर वाले को इधर कर देंगे, इधर वाले को उधर कर देंगे, यानी कि अब हमारा आंसर बनेगा he would, he would fly to you, he would fly to you were, were he a bird, were he a bird. ये हो जाएगा आपका आंसर। तो इस तरीके से अब हम लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं कि इसी को चार फॉर्मेट में हमने लिखा है, चारों का मीनिंग बिल्कुल सेम है, मीनिंग में कहीं कोई अंतर नहीं है। अब आपको यहाँ पे सीखना यह है कि इससे क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है और हम कैसे क्वेश्चन को टैकल करेंगे। अब आइए इसकी बात हम आपके साथ करते हैं। इसके लिए पेन का कलर थोड़ा सा चेंज किया। यहाँ पे देखिए आपको दिखेगा, क्या दिखेगा, तो यहाँ पे वर्क इफ के साथ आपको दिखाई देगा वर। तो अगले पार्ट में आपको क्या यूज़ करना होगा, वुड प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, वुड प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म या वाइस वर्सा। यहाँ पे कभी आप मान लीजिए कि यहाँ पे आपको इफ के साथ कोई टेकन वर्ब दिखाई दिया, ठीक है। तो अब टेकन क्या होता है भाई, तो टेक टुक टेकन, टेकन क्या वर्ब का थर्ड फॉर्म है, राइट। ये यहाँ पे दे दिया गया if he will have taken, ऐसा करके दे दिया। और इधर क्या दिखाई दे रहा है, इधर आपको दिखाई दे रहा है वुड प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, या वुड के जगह आपको कुड लिखा हुआ मिले, माइट लिखा हुआ मिले, शुड लिखा हुआ मिले, ठीक है। इनमें से कोई भी हो, इसके साथ यदि यहाँ पे वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग किया गया हो तो आप यहाँ पे क्या करेंगे, आप यहाँ पे या तो वर्ब के सेकंड फॉर्म का प्रयोग करेंगे या यहाँ पे वर्ब का प्रयोग करेंगे, सब्जेक्ट चाहे जो भी हो। इसी तरीके से आपको एरर पकड़ना होता है, ठीक है। अब इनको समझने के बाद अब हम लोग चलेंगे कंडीशनल सेंटेंस टाइप टू में। कहाँ चलेंगे, अब हम लोग चलेंगे कंडीशनल सेंटेंस टाइप टू में। तो अब फिर से बोर्ड को एक बार हम क्लीन करते हैं और अब आते हैं हम कंडीशनल सेंटेंस टाइप टू। अब ये देखिए conditional sentence type two format number A, इसके भी चार फॉर्मेट होते हैं। जैसे कंडीशनल सेंटेंस टाइप वन अभी अभी हमने आपको पढ़ाया, उसके कितने फॉर्मेट थे, चार फॉर्मेट थे। तो कंडीशनल सेंटेंस टाइप टू के भी कितने फॉर्मेट होंगे, चार फॉर्मेट होते हैं। अब चारों को वन बाय वन करके हम लोग यहाँ पे सीखना शुरू करते हैं। देखिए पहला टाइप क्या है, इफ़ के साथ हम लोग यूज़ करते हैं हैड। क्या यूज़ करेंगे? तो इफ़ के साथ हम लोग यूज़ करेंगे हैड, हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। फिर से conditional sentence type two format number A, इसमें क्या करते हैं? इफ़, इफ़ के बाद यहाँ कोई ना कोई सब्जेक्ट आएगा, सब्जेक्ट सिंगुलर भी हो सकता है, प्लूरल भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, कोई मतलब नहीं है। इसके बाद आप क्या यूज़ करेंगे? तो इसके बाद आप यूज़ करते हैं यहाँ पे हैड, हैड के साथ यूज़ करते हैं वर्ब का थर्ड फॉर्म। ये हमारा फर्स्ट पार्ट होगा। सेकंड पार्ट में क्या यूज़ करते हैं? तो सेकंड पार्ट में हम लोग यूज़ करते हैं वुड हैव प्लस वर्ब का third form, would have plus verb का थर्ड फॉर्म। अब <clears throat> अब आप में से बहुत सारे बच्चों के मन में डाउट आएगा, सर ठीक है कंडीशनल सेंटेंस टाइप वन में आपने हमें बताया कि इसका प्रयोग हम लोग ऐसी बातों को बताने के लिए करते हैं जो नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल होता है, जो लगभग असंभव होता है, ऐसी बातों को बताने के लिए हम लोग कंडीशनल सेंटेंस टाइप वन का प्रयोग करते हैं। तो ठीक है, वो तो क्लियर हो गया। तो फिर ये कंडीशनल सेंटेंस टाइप टू का प्रयोग हम लोग कहाँ पे करेंगे? तो बच्चों हम आपको यहाँ पे बताते चले, कंडीशनल सेंटेंस टाइप टू ये जो आपको सामने दिखाई पड़ रहा है, इस स्ट्रक्चर का प्रयोग हम लोग ऐसी बात को बताने के लिए करते हैं जो संभव था, जो संभव था, जिसको किया जा सकता था, जो संभव था, जिसको किया जा सकता था, जिसको पूरा किया जा सकता था, किंतु किसी भी कारणवश, किंतु किसी भी कारणवश वो कंप्लीट नहीं हो सका, उसकी पूर्ति नहीं हो पाई, वो संभव नहीं हो सका, उसको नहीं किया जा सका। ठीक है, तो अब ऐसी बात को दुख या अफसोस के साथ इजहार करने के लिए, एक्सप्रेस करने के लिए, बताने के लिए हम लोग इस स्ट्रक्चर का प्रयोग करते हैं। सबसे बढ़िया एग्जाम्पल, जैसे हम सब लोग यदि बचपन से अच्छे तरीके से पढ़े होते तो शायद आज बेरोजगार नहीं होते। ठीक है, अब जरा ध्यान दीजिएगा, तो बचपन में ठीक से पढ़ पाना ये संभव था कि नहीं था? संभव तो था। यदि आप अच्छे से मेहनत किए होते, हार्ड वर्क किए होते, आप अपनी तैयारी अच्छे से किए होते तो शायद आप पास कर गए होते। ठीक है, बहुत सारे ऐसे भी बच्चे हैं जिनका प्री में सिलेक्शन नहीं होगा। ठीक है, और बहुत सारे ऐसे भी बच्चे हैं जिनका प्री में सिलेक्शन होगा, वो मेंस में सिलेक्ट होंगे। लेकिन बहुत सारे ऐसे बच्चे भी होंगे जो किसी कारणवश स्कूल में या किसी एग्जाम में ठीक तरीके से तैयारी नहीं कर सके और रिजल्ट ये हुआ कि वो बच्चे फेल कर जाते हैं। ठीक है, उन बच्चों के लिए हम लोग क्या बोलते हैं, यदि तुम तैयारी अच्छे से किए होते तो वो बच्चा जानता सब कुछ था, उसको सिखाया समझाया सब कुछ गया होगा, लेकिन इसके बावजूद वो बच्चा अच्छे तरीके से सिंसियर होकर खुद को प्रिपेयर नहीं कर सका, इसीलिए वो बच्चा फेल कर गया। तो हम लोग ऐसे बच्चों के लिए यूज़ करते हैं ना, यदि तुम अच्छे से पढ़े होते तो एग्ज़ाम में पास कर गए होते, हम लोग बोलते हैं ना। ठीक है, तो ऐसी ही बात को बताने के लिए हम लोग इसका प्रयोग करते हैं। ठीक है, यदि तुम पैसा इकट्ठा करके कुछ अच्छा काम किए होते, पैसा इकट्ठा किए होते तो आज तुम अमीर होते, ज़्यादा पैसा खर्च नहीं किए होते तो आज तुम अमीर होते। लेकिन वो व्यक्ति जानता था कि पैसा को इकट्ठा करने से लोग अमीर होते हैं, लोगों की गरीबी कम होती है, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। वो बेपनाह खर्चा करता चला गया, करता खर्चा करता चला गया और रिज़ल्ट आपको कोरोना में बहुत सारे लोगों के साथ देखने को मिला। ऐसे लोग जो सेविंग किए थे उनको बहुत ज़्यादा फ़र्क तो नहीं पड़ा, लेकिन ऐसे लोग जो सेविंग करने में बिलीव नहीं करते थे, जो मैक्सिमम एक्सपेंड करने में, ज़्यादा ज़्यादा खर्च करने में बिलीव करते थे, उन लोगों के हालत बहुत पतली हो गई, आर्थिक स्थिति उनकी दयनीय हो गई। कब? कोरोना काल में। ठीक है, बात समझ में आई? तो ऐसी स्थिति को आप ठीक से ज़रा देखिए, समझिए। यहाँ पे तो यहाँ पे क्या करना होगा भाई, ऐसे ही बात को बताने के लिए हम लोग इस स्ट्रक्चर का प्रयोग करते हैं। ये भी था इसका पहला फॉर्मेट। इसके भी चार फॉर्मेट होते हैं। फॉर्मेट नंबर बी में क्या करते हैं, इन दोनों पार्ट को आपस में इंटरचेंज कर देते हैं। अब इंटरचेंज करने के बाद ये कैसा दिखेगा, यहाँ भी सब्जेक्ट होता है, ठीक है, और इन दोनों का सब्जेक्ट भी जनरली सेम होता है, ठीक है। अब यहाँ पे इंटरचेंज करने के बाद क्या दिखेगा, तो यहाँ पे दिखाई देगा ये subject plus would plus have plus verb का थर्ड फॉर्म ये आ जाएगा फर्स्ट पार्ट में। अब सेकंड पार्ट में चला जाएगा if, if plus subject, subject के साथ क्या हो जाएगा, सब्जेक्ट के साथ हो जाएगा ये हैड, हैड के साथ ये वर्ब का थर्ड फॉर्म, ऐसा आपको दिखेगा, ठीक है। अब यहाँ पे आपको एक और कंफ्यूजन होता हुआ नजर आएगा। क्या कंफ्यूजन नजर आएगा सर, ये जो इफ़ होगा ना, इस इफ़ का आई कैसा होना चाहिए, तो इस इफ़ का आई होना चाहिए स्मॉल, ठीक है। चलिए अब इसके फॉर्मेट नंबर सी में आते हैं। फॉर्मेट नंबर सी में क्या करते हैं, फॉर्मेट नंबर ए में जैसा कि आप सामने देख पा रहे हैं यहाँ पे इफ़ का प्रयोग किया गया है। तो आप याद कीजिए कंडीशनल सेंटेंस टाइप वन जो हम थोड़ी देर पहले आपको पढ़ा रहे थे, उसमें भी यहाँ पे फॉर्मेट नंबर ए में इफ़ का प्रयोग किया गया था, ठीक है, बात समझ में आ रही है। लेकिन इसी के टाइप वन के फॉर्मेट नंबर ए से सी में जब हम आए थे तो हमने इफ़ का प्रयोग नहीं किया था। यदि यहाँ भी इफ़ का प्रयोग नहीं करना हो तो हम क्या करेंगे, इस हेल्पिंग वर्ब को लिखेंगे सब्जेक्ट के पहले। तो अब हमारा स्ट्रक्चर क्या बन जाएगा, हमारा सब्जेक्ट, हमारा जो फॉर्मेट नंबर सी का स्ट्रक्चर है वो कुछ ऐसा हो जाएगा, सब had plus subject, had plus subject plus हो जाएगा वर्ब का थर्ड फॉर्म। ये हमारा फर्स्ट पार्ट बन जाएगा। सेकंड पार्ट जैसा था वैसा ही रहेगा, सेकंड पार्ट जैसा था वैसा ही रहेगा, सेकंड पार्ट में कहीं कोई चेंज नहीं होगा। अर्थात सेकंड पार्ट में रहेगा सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद क्या लिखेंगे, तो सब्जेक्ट के बाद हम लोग लिखेंगे वुड हैव प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। ये सेकंड पार्ट हो गया। अब इसके फोर्थ पार्ट, इसके चौथे फॉर्मेट की बात करें, फॉर्मेट नंबर डी की बात करें, तो इसमें क्या करते हैं, ये जो फॉर्मेट नंबर सी है इसके दोनों पार्ट को आपस में फिर से एक बार इंटरचेंज कर देते हैं। अब इंटरचेंज करने के बाद हमारा फॉर्मेट क्या बनेगा, तो हमारा फॉर्मेट कुछ इस तरीके का बनता है, subject would have plus verb का थर्ड फॉर्म, ये फर्स्ट पार्ट में आ जाएगा। सेकंड पार्ट में क्या बचेगा, सेकंड पार्ट में बचेगा had plus subject plus verb का थर्ड फॉर्म। बात समझ में आ गई। अब हैड को लेकर के सब्जेक्ट के सिंगुलर या प्लूरल होने से कहीं कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इस स्ट्रक्चर का प्रयोग कब करते हैं, ये सारी बातें हम आपको बता चुके हैं। अब एक एग्जाम्पल लेते हैं।
बोर्ड को क्लीन करते हैं और इसका एक एग्जाम्पल लेते हैं। तो conditional sentence type two format number A, इसका एक example, if if he had, if he had worked, if he had worked hard, worked hard, he he would, he would have, he would have passed, he would have passed. ठीक है, ये हो गया हमारा पहला फॉर्मेट। इसी का फॉर्मेट नंबर बी, इसी का फॉर्मेट नंबर बी क्या करेंगे भाई, दोनों को आपस में इंटरचेंज कर देंगे। He would have, he would have passed, he would have passed, he would have passed. और फिर सेकंड पार्ट क्या बन जाएगा, if, if he had, if he had worked, if he had worked hard. बात समझ में आ रही है, दोनों का मीनिंग बिल्कुल सेम है, ग्रामर में कहीं कोई गलती नहीं है। इसको इसके थर्ड फॉर्मेट में लिख रहे हैं। थर्ड फॉर्मेट क्या हो जाएगा, थर्ड फॉर्मेट में इफ का प्रयोग नहीं करेंगे तो हैड आ जाएगा पहले। अब हमारा आंसर हो जाएगा had he, had he worked hard, had he worked hard, had he worked hard. अब अगला पार्ट क्या रहेगा, सेकंड पार्ट अनचेंज रहेगा, he would have passed, he would have passed. ये हो गया इसका थर्ड फॉर्मेट। इसी के चौथे फॉर्मेट की बात करते हैं, फॉर्मेट नंबर डी की बात करते हैं। तो ये देखिए इसका फॉर्मेट नंबर डी क्या बनेगा, इसका फॉर्मेट नंबर डी बनेगा, फॉर्मेट नंबर डी में क्या करेंगे, इन दोनों के पार्ट को आपस में इंटरचेंज कर देंगे तो हमारा आंसर बनेगा ही वुड, हमारा आंसर बनेगा he would have passed, he would have passed, he would have passed. ठीक है, हैड ही, अब फिर से यहाँ लिखेंगे had he, had he worked hard, क्या लिखेंगे, had he worked hard, had he worked hard. ठीक है, तो आप यहाँ पे सामने देख पा रहे हैं कि जो चारों के चारों फॉर्मेट हैं, चारों का मीनिंग क्या होता है, चारों का मीनिंग बिल्कुल सेम होता है। चारों का मीनिंग कैसा होता है, तो चारों का मीनिंग बिल्कुल सेम होता है। चारों के मीनिंग में कहीं कोई अंतर नहीं है और चारों के ग्रामर में कहीं कोई गलती नहीं है। ठीक है, बात समझ में आ गई बच्चों। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं if he had worked hard, यदि वो कठिन परिश्रम किया होता तो वो पास कर गया होता। तो ये संभावना थी ना, ये पॉसिबल था, हार्ड वर्क किया होता तो ये काम हो जाता, लेकिन हार्ड वर्क नहीं किया इसलिए पास नहीं कर सका। ऐसी बात को दुख या अफसोस के साथ यहाँ पे इजहार किया जा रहा है, एक्सप्रेस किया जा रहा है। तो दुख या अफसोस के साथ ऐसी ही बातों को बताने के लिए हम लोग कंडीशनल सेंटेंस टाइप टू का प्रयोग करते हैं। ठीक, चलिए अब हम आपको सिखाते चले कंडीशनल सेंटेंस टाइप थ्री। तो बोर्ड को एक बार फिर से हम क्लीन करते हैं। अब आते हैं कंडीशनल सेंटेंस टाइप थ्री में। अब देखिए कंडीशनल सेंटेंस टाइप थ्री और टाइप फोर, ठीक है, ये दोनों एक ही टाइप के होते हैं। दोनों में आपको क्या देखने को मिलेगा, तो आपको फर्स्ट पार्ट में ये फिक्स है, फर्स्ट पार्ट में हमेशा और हमेशा आपको दिखेगा विश। क्या दिखेगा, विश दिखेगा, या विश में ईडी लगा हुआ मिलेगा। ठीक है, तो ये आपको विश वाला हमेशा फर्स्ट पार्ट में ही मिलेगा। अब इसके बाद इधर आपको सेकंड पार्ट देखने को मिलता है। तो इसको बनाने का क्या तरीका है, विश का मतलब क्या होता है भाई, किसी की इच्छा।
ठीक है, जैसे मेरी इच्छा यही है कि हे भगवान तुझको गा गा के यूं ही रिझाया करूं, ठीक है। तो ऐसा भक्ति भजन का हो या कोई और प्रसंग हो, मेरी इच्छा है कि काश मेरा दोस्त प्रधानमंत्री बन जाता, ठीक है, ठीक है, जैसे नरेंद्र मोदी अमित शाह लोग हैं, ठीक है, दोनों की दोस्ती बड़ी तगड़ी है भाई। तो इसी तरीके से हमारा भी कोई मित्र प्रधानमंत्री बन जाता, हम भी कुछ मौके का फ़ायदा उठा पाते, ठीक है। तो ऐसी बात बतानी हो, ऐसी अगर प्रेजेंट की इच्छा है तो प्रेजेंट की इच्छा होगी तो ज़रा ध्यान दीजिएगा इसको हम लोग बनाते कैसे हैं और इसमें आपको करना क्या होता है। पेन का कलर थोड़ा सा चेंज कर लें, ज़रा ध्यान दीजिएगा। ये जो विश लिखा हुआ पार्ट होगा, विश वाला जो पार्ट होगा, विश वाला जो सेंटेंस होगा, इसका टेंस यदि प्रेजेंट में हो, कहाँ हो, इसका टेंस यदि प्रेजेंट में हो तो इसके बाद इधर जो सेकंड सेंटेंस आएगा इसको हम लोग लिखते हैं पास्ट एंड डिफरेंट में। कहाँ पे लिखेंगे, इसमें हम लोग लिखेंगे पास्ट एंड डिफरेंट। क्या लिखेंगे, तो इसको लिखेंगे पास्ट एंड डिफरेंट में, ठीक है। इसको कहाँ लिखेंगे, पास्ट एंड डिफरेंट में लिखेंगे। लेकिन यदि जो विश वाला सेंटेंस है ये यदि पास्ट में लिखा हो, कहाँ लिखा हो, ये यदि पास्ट में लिखा हो तो इसको हम लोग लिखेंगे पास्ट परफेक्ट में। कहाँ लिखेंगे, इसको लिखेंगे पास्ट परफेक्ट में। कहाँ लिखेंगे, पास्ट परफेक्ट में लिखेंगे। अब आप यहाँ पे क्या क्या कर सकते हैं, तो पास्ट एंड डिफरेंट का सीधा मतलब है कि आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं वर्ब का सेकंड फॉर्म। पास्ट परफेक्ट का सीधा मतलब है आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। ये सारी बातें हम आपको इसके पहले के क्लासेस में बता चुके हैं, जहाँ पे हमने आपको पास्ट एंड डिफरेंट और पास्ट परफेक्ट पढ़ाया, ठीक है। और साथ ही साथ यदि आपको यहाँ पे वर्ब के सेकंड फॉर्म का यूज़ नहीं करना हो तो आपको यहाँ देखने को मिल सकता है, या आप यूज़ कर सकते हैं वुड के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, ठीक है। या यहाँ पे यदि हैड प्लस वर्ब के थर्ड फॉर्म का यूज़ नहीं करना हो तो यहाँ पे आपको दिखाई पड़ सकता है, या आप यूज़ कर सकते हैं वुड हैव प्लस वर्ब का third form, would have plus verb का थर्ड फॉर्म। आप इस स्ट्रक्चर का प्रयोग भी कर सकते हैं। ये सारे के सारे सही हैं, या तो वर्ब का सेकंड फॉर्म या वुड प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, या तो हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म या वुड हैव प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, ठीक है। बात समझ में, ये बड़ा सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, इसमें कुछ नहीं चेक करना है। क्या चेक करना होता है इसमें, आपको सिर्फ ये चेक करना है कि जो विश वाला पार्ट है, ये जो विश वाला पार्ट है ये प्रेजेंट में है या पास्ट में, प्रेजेंट में या पास्ट में। अब प्रेजेंट के किसी भी टाइप में हो सकता है, present indefinite, present continuous, present perfect या प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन हाँ, आपके एग्जाम में जो दिखाई पड़ता है वो यहाँ पे इनडिफरेंट ही दिखाई पड़ता है, ठीक है। तो या तो विश लिखा हो या विश में एस एस लगा हो या विश में ईडी लगा हो, तो ऐसा हम लोग यूज़ करेंगे, ठीक है। बात समझ में आ गई। चलिए अब इनके बाद सीधा हम लोग चलते हैं अब क्वेश्चन बनाने की दिशा में। अब सीधी बात करते हैं हम लोग कि क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है। आइए कुछ क्वेश्चन को बनाना शुरू करते हैं, देखते हैं हमारे क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं, कैसे हम लोग इनको टैकल करेंगे एग्जाम में। तो आइए शुरुआत करते हैं। यहाँ पे देखिए ये क्या है, तो ये एक कॉमन एरर का क्वेश्चन है। कॉमन एरर का क्वेश्चन है, आपको बताना है कि इसमें गलती कहाँ पर है।
अब आ जाइए चेक करें, इफ आई वॉज यू, यहाँ देखिए ये सब्जेक्ट है आपका आई। अब सब्जेक्ट चाहे आई हो, वी हो, ही हो, सी हो, ठीक है, कुछ भी हो, सिंगुलर हो या प्लूरल हो, हम लोग क्या यूज़ करेंगे, तो हम लोग यूज़ करेंगे वर का। लेकिन यूज़ करने के पहले आपको ध्यान देना होगा, इसके आगे वाले पार्ट में हमें चेक करना होगा वुड प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है अथवा नहीं है। यदि आगे वाले पार्ट में वुड प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है तब तो हम यहाँ पे वर का यूज़ कर लेंगे, लेकिन आगे वाले पार्ट में यदि वुड हैव प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म हो तो क्या करेंगे, तो हम यहाँ पे यूज़ करेंगे हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। आइए चेक करें, तो यहाँ देखिए ये आपको क्या दिखाई दे रहा है, वुड हैव प्लस ये दिखाई दे रहा है वर्ब का third form, would have plus verb का थर्ड फॉर्म दिखाई दिया। तो यहाँ पे वॉज का यूज़ नहीं होगा और ना ही वर का यूज़ होगा। यहाँ पे किसका यूज़ होगा, यहाँ पे यूज होगा हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म का। तो गलती कहाँ पर हो गई। अब इसके लिए एक और तरीका है, एक और तरीका क्या है, इसको हिंदी में पढ़ के आप समझ लीजिए। चलिए, इफ आई वर यू, यदि मैं तुम्हारे स्थान पर होता, I would have apologise to her, तो मैं उससे क्षमा मांग चुका होता। ठीक है, अब जरा ध्यान दीजिए, यहाँ पे आपको क्या देखने को मिला। ये पहला क्वेश्चन हमने इसीलिए लिया है ताकि आपको कंफ्यूज किया जा सके और इसको सिखाने के पर्पज़ से बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। क्या फ़ायदा है भाई, देखिए इसी तरीके से कभी-कभी रेयर केस में, हालांकि आपके एसआई मेंस में इतना डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, फिर भी आपको बता रहे हैं। ठीक है, इसके आगे के सभी क्वेश्चन आप देखेंगे स्मूथ मिलेंगे। ठीक है, ये पहला क्वेश्चन जानबूझकर ऐसा लिया गया है। अब देखिए इसमें क्या करते हैं, तो हम लोग या तो ब्लाइंडली गेम खेलते हैं, ब्लाइंडली गेम खेलते हैं तो क्या करेंगे, या तो यहाँ पे लगा देंगे वर, या दूसरा क्या करते हैं इधर वाला पढ़ के इधर कर लेंगे। कभी-कभी आपको क्या करना है कि ऐसे जब आपको एरर वाले क्वेश्चन दिखाई पड़ेंगे तो आपको वहाँ पे क्या करना होगा, ऐसे सिचुएशन में आपको सेंटेंस को पढ़ के उसका थोड़ा सा मीनिंग समझने का प्रयास करना है और चेक करना है कि क्या ये नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल वाली बात बताई जा रही है या ऐसी बात बताई जा रही बताई जा रही है जो संभव है या संभव था किंतु संभव होने के बावजूद कंप्लीट नहीं हो सका। उसका थोड़ा सा सेंस आपको चेक कर लेना होगा। अब जरा ध्यान दीजिए, इसमें हम फिर से इसका हिंदी मीनिंग आपको बता रहे हैं। इफ़ आई वॉज यू, यदि मैं तुम्हारी स्थान पे होता, तुम्हारी जगह पर होता तो उससे माफ़ी मांग लिया होता। अब जरा ध्यान दीजिए, तो ये क्या है, ये नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल, क्योंकि मैं तुम्हारे स्थान पर हो ही नहीं सकता, ये नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल वाला बात है। तो इसको बताने के लिए किसका यूज़ करते हैं, कंडीशनल सेंटेंस टाइप वन का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पे फिलहाल क्या करना होगा, यहाँ पे वॉज के स्थान पे हम लोगों को यूज़ करना होगा वर का, और अगले पार्ट में क्या करना होगा, तो अगले पार्ट में वुड हैव एपोलोजाइज्ड का प्रयोग नहीं करना होगा। यहाँ पे हम लोगों को क्या करना होगा, वुड हैव।
यहाँ से हैव को हम लोग रिमूव कर देंगे और एपोलोजाइज्ड को हम लोग ये जो आपको अभी वर्ब के थर्ड फॉर्म में दिखाई दे रहा है इसके स्थान पे इसको वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में कन्वर्ट करके लिखेंगे। ठीक है, तो फिलहाल इस क्वेश्चन में आपको कहाँ कहाँ एरर दिखाई दे रहा है, वन टू थ्री। ठीक है, तो ऐसे एरर वाले क्वेश्चन आपके एग्जाम में नहीं रहने वाले हैं, ये जानबूझकर हमने सेट किया था आपको सिखाने के उद्देश्य से। ठीक, बात समझ में आई तो थोड़ा बहुत आपका कंफ्यूजन दूर हुआ होगा। अब चलते हैं अगले पार्ट में। देखिए अगला पार्ट क्या है भाई, यहाँ पे देखिए इफ आई डैश यू, अब इसको पढ़ के आगे देखिए वुड लव। अब यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है, वुड प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। अब यहाँ पे आपको वुड प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म दिखाई दे रही है, तो अब इसमें कोई कंफ्यूजन है ही नहीं। सबसे ज़्यादा सीखने वाला क्वेश्चन यही था, ठीक है, क्योंकि कभी-कभी इस तरीके से क्वेश्चन आपके एग्जाम में रहते हैं, इधर वाले से इधर कंफ्यूजन, इधर वाले से इधर कंफ्यूजन, आप ये डिसाइड ही नहीं कर पाओगे कि हम करेक्शन यहाँ वाले पार्ट में करें या सेकंड वाले पार्ट में करें, फर्स्ट पार्ट में करें, फर्स्ट सेंटेंस में करें या सेकंड सेंटेंस में करें। तो ऐसा जब भी कभी आपको कंफ्यूजन मिलेगा, आपको क्या करना होगा, आपको सेंटेंस को पढ़ के इसके सेंस को समझ लेना होगा और सेंस को समझने के बाद हम लोग क्या करेंगे, इस क्वेश्चन का आंसर करेंगे। ठीक है, इसीलिए हमने यहाँ पे किसी एक सेक्शन में आंसर नहीं किया है, क्योंकि यहाँ पे एरर जो है तीन तीन सेक्शन में है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अगला ये जो आपका फिल इन द ब्लैंक्स है, फिल इन द ब्लैंक्स में आपको जो दिमाग लगाना होता है वो सिर्फ इसी पार्ट में ब्रेन का यूज़ करना होता है। तो इस पार्ट में हम क्या आंसर करें, इसके लिए हमें गाइड कौन करेगा, ये वाला। तो वुड प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म दिखाई दे रही है, तो वुड प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म दिखाई दे रही है, तो फर्स्ट पार्ट में क्या करेंगे, फर्स्ट पार्ट में इफ के साथ हम लोग यूज़ करेंगे वर का। किसका यूज़ करेंगे, वर का। तो यहाँ पे देखिए वर सिर्फ और सिर्फ एक ही जगह लिखा हुआ है, तो ये हमारा करेक्ट आंसर, अर्थात इस क्वेश्चन का हमारा करेक्ट आंसर बना ऑप्शन नंबर सी। क्या बना, ऑप्शन नंबर सी बना। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, ध्यान से देखिएगा अगला क्वेश्चन क्या है, कैसे इसको बनाना है। यहाँ पे देखिए इफ श्रुति, श्रुति देखिए ये सब्जेक्ट हो गया, अब सब्जेक्ट छोड़ दीजिए कुछ भी हो, यहाँ पे हैड, हैड के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म, तो हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म फर्स्ट पार्ट में दिखाई दे रहा है। तो सेकंड पार्ट में क्या होना चाहिए, सेकंड पार्ट में होना चाहिए वुड हैव प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। क्या होना चाहिए, वुड हैव प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो ये देखिए आपको थर्ड फॉर्म तो दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो थर्ड फॉर्म के पहले क्या आएगा, वुड हैव आएगा। तो आ जाइए चेक कर लीजिए कहाँ पे वुड हैव का प्रयोग किया गया है। तो वुड हैव यहाँ पे लिखा गया है, अर्थात ऑप्शन नंबर बी में लिखा गया है। तो इस क्वेश्चन का हमारा आंसर क्या बनेगा, इस क्वेश्चन का आंसर बन जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्या बन जाएगा, ऑप्शन नंबर बी बन जाएगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। ये देखिए अंडरलाइन किया हुआ पार्ट है, अर्थात ये सेंटेंस इंप्रूवमेंट का पार्ट है। आपको बताना है कि इस अंडरलाइन किए गए पार्ट में ग्रामर की कोई गलती है अथवा नहीं है। यदि इस अंडरलाइन किए हुए पार्ट में ग्रामर की कोई गलती है तो इसके बदले आपको करेक्ट ऑप्शन चूज करके बताना होगा, और यदि ये अंडरलाइन किया हुआ पार्ट ऑलरेडी करेक्ट है, तो आपका आंसर हो जाएगा नो इम्प्रूवमेंट। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इसके लिए हमें इंडिकेशन कहाँ से मिलेगा। इसके लिए इंडिकेशन मिलेगा इसके आगे वाले पार्ट से। तो आगे वाले पार्ट में देखिए क्या लिखा है, वुड नॉट हैव कमिटेड, यानी कि वुड हैव प्लस कमिटेड आपको दिखाई दे रहा है, वुड हैव प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो सेकेंड पार्ट में यदि वुड हैव प्लस वर्ब के थर्ड फॉर्म का प्रयोग किया गया हो तो हम लोग फर्स्ट पार्ट में किसका प्रयोग करेंगे, फर्स्ट पार्ट में यूज करेंगे हैड प्लस वर्ब के थर्ड फॉर्म का। किसका, हैड प्लस वर्ब के थर्ड फॉर्म का। तो आ जाइए यहाँ पे चेक कीजिए, यहाँ पे वॉज के स्थान पे हमें किसका यूज करना होगा, हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो सबसे पहले आ जाइए ढूंढना शुरू कीजिए, ये हैड और ये रहा वर्ब का थर्ड फॉर्म। और कोई दूसरा देखिए जिसमें हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म है, ऐसा कोई भी दूसरा ऑप्शन अवेलेबल नहीं है, उपलब्ध नहीं है। तो इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर हम लोगों को करना होगा ऑप्शन नंबर ए। क्या करना होगा, ऑप्शन नंबर ए करना होगा। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन फिर से हम लोगों का सेंटेंस इंप्रूवमेंट का ही है। यहाँ पे देखिए आपको दिखाई दे रहा है हैड, हैड के साथ है वर्ब का कौन सा फॉर्म, आईएनजी फॉर्म, अर्थात वर्ब का फोर्थ फॉर्म है। जो देखते के साथ कोई भी कह सकता है कि गलत है। क्यों? क्योंकि लास्ट क्लास में हमने आपको पहले से बता रखा है, हैव फैमिली का कोई भी मेंबर हो, हैव फैमिली का मेंबर यानी कि हैव, हैड, हैड, हैविंग और हैज़, इन पांचों में से कोई भी आपको कहीं भी दिखाई दे, उसके तुरंत बाद यदि कोई भी मेन वर्ब आए तो उस मेन वर्ब को कहाँ रखना है, वर्ब के थर्ड फॉर्म में रखना है। कहाँ रखना होता है, वर्ब के थर्ड फॉर्म में रखना होता है। ठीक है दोस्तों, अब आ जाइए यहाँ चेक करें जरा, अगले पार्ट से कुछ इंडिकेशन ले लें। अगले पार्ट में देखिए आपको क्या दिखाई दे रहा है, वुड हैव प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। ये देखिए वुड हैव प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, तो यहाँ क्या यूज करना होगा, हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो लिसनिंग की जगह क्या यूज करना होगा, लिसेंड का प्रयोग करना होगा। आ जाइए चेक कर लें कहाँ पे लिखा हुआ है लिसेंड। ठीक है, तो हैड लिसेंड, तो यहाँ देखिए आपका आंसर हो जाएगा ये वाला, हैड लिसेंड टू मी, ये हो जाएगा आपका आंसर। ठीक है, हैड लिसन टू मी, तो आपका करेक्ट आंसर बन जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्या बन जाएगा, ऑप्शन नंबर बी बन जाएगा। ठीक है, लेकिन ऑप्शन नंबर बी लिसन के साथ टू नहीं लगता, लिसन के साथ टू नहीं लगता। जैसे टेल का जो पास्ट होता है टोल्ड, तो टेल लिखिए, tell, told, told, telling, tells. आप टेल का कोई भी फॉर्म लिखिए, इसके साथ टू का यूज नहीं करते, इसलिए हम लोग लिसन टू का यूज नहीं करेंगे, लिसन मी का यूज करेंगे। If he had listened me, he if he had listened me, यहाँ पे टू का प्रयोग नहीं करेंगे, तो ये ऑप्शन नंबर भी गलत है। करेक्ट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर ए। क्या है, ऑप्शन नंबर ए है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिए क्या है, इफ यू हैव रिमेन्ड, यहाँ देखिए हैव दिखाई दे रहा है, हैव के साथ ये वर्ब का थर्ड फॉर्म दिखाई दे रहा है। ठीक है, अब ध्यान से इसको देखिएगा बच्चों और सीखिएगा। अगले पार्ट में देखिए आपको क्या दिखाई दे रहा है, कुड। अब देखिए यहाँ पे वुड नहीं है, कुड आ गया। वुड के स्थान पे हमने आपको क्या बताया था, वुड के स्थान पे हम लोग किसका यूज़ कर सकते हैं, कुड का यूज़ कर सकते हैं, शुड का यूज़ कर सकते हैं, माइट का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, इस तरीके के वर्ड का यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए कुड हैव और ये वर्ब का थर्ड फॉर्म, तो वुड हैव प्लस वर्ब के थर्ड फॉर्म, यानी कि ये कंडीशनल सेंटेंस टाइप टू की बात कर रहा है। कंडीशनल सेंटेंस टाइप टू के सेकंड वाले पार्ट में यदि लगा वुड हैव प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, तो फर्स्ट पार्ट में किसका यूज करते हैं, फर्स्ट पार्ट में यूज करते हैं हैड प्लस वर्ब के थर्ड फॉर्म का। किसका, हैड प्लस वर्ब के थर्ड फॉर्म का यूज करते हैं। तो ये वर्ब का थर्ड फॉर्म तो ठीक है, हैव के स्थान पे हमें किसका यूज़ करना होगा, हैड का यूज़ करना होगा। तो हैव वाले पार्ट में एरर है, हैव वाला पार्ट कहाँ लिखा है, यहाँ पे लिखा है, अर्थात ऑप्शन नंबर ए में लिखा है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट, अगले क्वेश्चन को जरा ध्यान से देखिएगा, इसमें कैसे गलतियाँ पूछी जाती हैं और कैसे गलती आपसे पूछा जा रहा है। If he does not reach the station in time, यदि वो समय से पहले स्टेशन नहीं पहुंचता, ठीक है, he would sure miss the train. अब जरा ध्यान दीजिए यहाँ पे आपको क्या क्या चीज़ें दिखाई दे रही है। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है वुड, क्या दिखाई दे रहा है, वुड। यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है, वर्ब का first form, would plus verb का फर्स्ट फॉर्म। अब देखिए यहाँ पे इफ के साथ क्या लगा हुआ है, डज। तो ये अब आप यहाँ पे इस प्रकार के क्वेश्चन में आके फिर आप डिसाइड नहीं कर पाते, सर ये न तो कंडीशनल सेंटेंस टाइप वन दिख रहा है ना टाइप टू दिख रहा है, क्योंकि कंडीशनल सेंटेंस टाइप वन की बात करें तो ये फॉर्मेट तो सही है, वुड प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म ये तो सही हो जा रहा है, लेकिन इस वाले पार्ट में एरर आ जा रहा है और आपका इंप्रूवमेंट यहाँ पे पूछा गया है, तो सर ये कौन सा नया टाइप आ गया? भाई ये कोई नया टाइप नहीं है, ये फ्यूचर इंडिफरेंट का क्वेश्चन है। किसका? फ्यूचर इंडिफरेंट का क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन भी हमने जानबूझकर आप लोगों के लिए लिया है, ठीक है, ताकि आप एग्जाम में जाके जो कंफ्यूज करेंगे या जिस किसी भी प्रकार के क्वेश्चन को देख के आप कंफ्यूज हो सकते हैं, उन सभी चीज़ों को हम यहीं पे आपको डील कर सकें और यहीं पे आपको हम सिखा के समझा के स्ट्रॉन्ग बना सकें, ताकि आप एग्जाम में जाके कोई भी कंफ्यूजन न झेल पाएँ और वहाँ पे किसी भी प्रकार का आपको कोई भी कंफ्यूजन न दिखाई पड़े, ठीक है। अब ज़रा ध्यान से देखिएगा, तो हमने आपको क्या बताया, कोई भी फिल इन द ब्लैंक्स हो या सेंटेंस इंप्रूवमेंट का क्वेश्चन हो, यहाँ पे आपको फिलर का क्वेश्चन होता है। तो जहाँ पे फिल इन द ब्लैंक्स का पार्ट होता है, जहाँ पे हमें वर्ड को फिल करना होता है या गैप वाले पार्ट को जहाँ पे फिल करना होता है, ग्रामर सिर्फ यहीं पे चेक करते हैं। इन द सेम वे इंप्रूवमेंट में भी हम लोग यही काम करते हैं। किसमें? इंप्रूवमेंट में भी हम लोग यही काम करते हैं। जहाँ पे इंप्रूवमेंट का पार्ट होता है हम लोग सिर्फ और सिर्फ यहीं पे काम करते हैं, ठीक है। तो हमें सिर्फ यहाँ पे काम करना है। अब इसके लिए ज़रा ध्यान दीजिएगा, आप याद कीजिए हमने आपको फ्यूचर इंडिफरेंट में क्या बताया था, ये इफ़ क्या कर रहा है भाई, तो कंडीशन बता रहा है, कंडीशन बता रहा है, तो इफ़ के बाद किसी भी टाइम और कंडीशन इंडिकेटिंग वर्ड के तुरंत बाद जो भी सेंटेंस लिखा जाता है उसमें हम लोग शैल विल का यूज़ नहीं करते, वहाँ पे हम लोग यूज़ करते हैं या तो वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का, या तो वर्ब के फिफ्थ फॉर्म का, या तो वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का, या तो वर्ब के फिफ्थ फॉर्म का। तो ये डज कौन सा पार्ट होता है? डज होता है वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। क्या होता है? ये होता है वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। जरा ध्यान दीजिएगा, डू क्या होता है? डू होता है आपका वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, और वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में एस या ई एस लगा देने से क्या बन जाता है? वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। तो जरा ध्यान दीजिए, डू का डज बन गया तो डज क्या हो गया? ये हो गया आपका वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। ठीक है, बात समझ में आ गई। तो ये पार्ट तो करेक्ट हो गया, अब समझ में आ रहा होगा। सेकेंड पार्ट में हमने आपको बताया था कि सेकेंड पार्ट में आप शैल विल का यूज़ कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं। या तो शैल विल का यूज़ आपको दिखाई देगा, शैल विल के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म रहेगी, या यदि शैल विल के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म नहीं रहेगी तो वहाँ पे आपको वर्ब का फर्स्ट फॉर्म या वर्ब का फिफ्थ फॉर्म देखने को मिल सकता है। ठीक है, यही बातें हमने आपको बताई थी। अब आ जाइए रिलेटेड ऑप्शन आप ढूंढिए। यहाँ पे देखिए शैल विल आपको कहाँ दिखाई दे रहा है? शैल विल यहाँ, शैल विल यहाँ, तो ये वाला कैंसिल, ये वाला कैंसिल। अब ऑप्शन नंबर बी क्यों कैंसिल हो गया? क्योंकि यहाँ पे वुड का प्रयोग नहीं करेंगे। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे किसका प्रयोग करते हैं? फ्यूचर एंड डिफरेंट को पढ़ाते समय हमने आपको जो बताया था, टाइम और कंडीशन इंडिकेटिंग वर्ड के तुरंत बाद जो पहला सेंटेंस है उसमें शैल विल नहीं आएगा, उसमें या तो वर्ब के फर्स्ट फॉर्म या तो वर्ब के फिफ्थ फॉर्म। सेकंड वाले में या तो शैल विल के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म या नहीं तो सिंपली वर्ब की फर्स्ट फॉर्म या वर्ब के फिफ्थ फॉर्म यही आएगी। तो अब आ जाइए यहाँ पे, यहाँ पे इनमें से किसी का प्रयोग नहीं किया गया है, इसलिए अंडरलाइन किया गया पार्ट ऑलरेडी इनकरेक्ट हो गया, गलत हो गया, गलत हो गया, इसलिए ये ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर होगा नहीं। अब इसमें भी वुड का यूज़ किया, इसलिए ये भी हमारा आंसर नहीं होगा। अब हमारे पास जो गिवन ऑप्शन है उसमें शैल विल वाले दो ऑप्शन है। अब शैल विल के साथ देखिए क्या आता है, तो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यहाँ क्या लिखा है, वर्ब की आईएनजी फॉर्म, इसलिए ये भी गलत हो गया। अब एक ही ऑप्शन बचा, सीधा उठाइए आंसर कर दीजिए। ठीक है, तो इस तरीके से हम लोगों ने देखा कि यहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर क्या बन गया, ऑप्शन नंबर डी बन गया। तो दोस्तों ये जो टेंस में जितने भी संभावित प्रकार के डिफिकल्टी लेवल के क्वेश्चन हैं जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं या जो आ सकते हैं और जिसके आने की प्रबल संभावना है, वो सारे टाइप हमने आपको करा दिए। और डिफ़िकल्टी लेवल का आपके आने वाले एग्जाम में जो भी डिफ़िकल्टी लेवल रखा जा सकता है उन सारे डिफ़िकल्टी लेवल को ध्यान में रखते हुए टेंस के मैक्सिमम पार्ट को हमने आपको कवर कर दिया। ऑलमोस्ट टेंस से इससे एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाने वाले, ठीक है, ऑलमोस्ट क्या पक्का इससे बाहर एक भी क्वेश्चन आपके एसआई मेंस में देखने को नहीं मिलेंगे। तो इसको गौर से देखना है, समझना है। और यदि किसी वीडियो में किसी भी प्रकार का कोई भी डाउट हो तो आप हमसे डाउट को पूछ सकते हैं, हम आपके सभी प्रकार के डाउट को क्लियर करेंगे। ठीक है, इसके बाहर के भी आपके कोई भी डाउट हो तो भी आप हमसे पूछ सकते हैं, हम आपके उन सभी डाउट्स को भी क्लियर करेंगे। ठीक है, चलिए तो आज के इस वीडियो सेशन को अब हम लोग यहीं पे समाप्त करते हैं। इसी के साथ टेंस भी हम लोगों का समाप्त होता है और अब इसी के साथ हम लोग आज के अपने इस वीडियो सेशन को समाप्त करते हैं। जय हिंद, जय भारत।
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए link पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO।